टो चलिए पंडिर जी कई पूजा में पूझाने का कारण क्या है साथ ही यह जानते हैं कि किस तरह से देवी देवताओं को चढ़ाए गए फूरूनों से मिलते हैं हर सुह और दुख हो जाते सभी दुख आप तो बताए पंडित जी कैसे फूल चढ़ाना देवी देवताओं को तो मंदिर में जाते हैं तब भी चढ़ाते हैं पूजा पाट करें तब भी हम फूल चढ़ाते हैं क्या इसका महत्व है कि देखिए फूल जो है यह वायु तत्तु का प्रतीक है और फूल हमारे स्रद्धा के समर्पन का प्रतीक है कहला रोत्पल नाग केसर सरोजाख्या वली मालती मली कहरव के तकादि कुस्मई रक्ता सुमा राधभी पुस्प इमाल भरेंड सुरभिणा नाना रचस्त्रोतसा तामराम भोज निवास निम्सी चंडिकाम प्रीतये तो कहने का मतलब यह है कि नाना प्रकार के पुस्प इस संसार में हैं जिन्हें हम जानते होंगे या नहीं जानते होंगे उन फूलों को और ताजे फूलों को जब हम देवताओं को अर्पित करते हैं देवताओं का अर्चन पुस्प से करते हैं उनके मूर्ति का स्विंगार पुस्पों से करते हैं तो देवताओं प्रसंद हो या ना हो यह तो देवताओं ही जाने हैं लेकिन अपनी आत्मा संतुष्ट जरूर हो जाती है और चुकि आत्मा में परमात्मा का वास होता है, इसलिए अगर आत्मा संतुष्ठ हो गई, तो परमात्मा जरूर संतुष्ठ होंगे, इसमें कोई दोराय नहीं है, क्यों? क्योंकि प्रातर समराम हिर्द्शंस फुर्दात्म तत्वं, सचित सुखं परमहन सगतिम तुरियं, यत्सवप्नजागरसुसुप्तिमवईति नित्यम, तद ब्रम्हनिसकल महम नचभूत संगव, मनुस्य जो है, ये नष्ठ होने वाला संगात नहीं है, क्योंकि आत्मा अजर अमर अभिनासी है, और इस आत्मा में परमात्मा का वास होता है, इसलिए मनुस्य नष्ठ होने वाला संगात नहीं है, ये मित्ती का सरीर छोड़ देने से मनुष्य की मृत्तु होती है, ये तो सरीर का परिवर्तन है, उसकी आत्मा अजर अमर है, फिर दूसरा सरीर धार्न कर लेगी, इसलिए पुस्प का, फूल का, वायुतत्त्त क्या है भहिया, वायुतत्त नहीं प्र जीव अगर है तो यह स्वांस है यह स्वांस आना जाना अगर एक मिनट के लिए बंद हो जाए तो सब कुछ खेल खतम यह प्राणवायू ही जीव है बाकी कोई जीव का कोई पार्ट नहीं है पेंक्रियाज, लीवर, किडनी जो कुछ भी सरीर के अंग है, हार्ट इसमें कहीं जीव नहीं रखा हुआ है यह प्राणवायू जो अंदर बाहर आ जा रही है यही जीव है इसी का आना जाना बंद हो जाए तो तुरंत आदमी मर जाएगा तो फूल वायू तत्त का प्रतीक है वायू तत्तमाने जीवन, जीव यह वातावर्ण को तो सुद्ध करता ही है जीवन जीने का भी इससे आस्रे मिलता है देवी देवताओं को हमेशा सामने से और उनके चरणों में पुस्प अर्पित करना चाहिए माला हो तो गले में धार्ण करवाएं देवी देवताओं को फूलों की माला अर्पित करने से परिवार में प्यार और भरोसा बढ़ता है खास पूजा पाठ में चढ़ाए गए फूलों को अपने पास रखने से कारियों में सफलता मिलती है आपको एक बात बताओं अगर आप किसी मंदिर में गए हैं और मंदिर में आपने पूजा की और पूजा करके आप सर जुकाएंगे ना भगवान के सामने अगर आपने भगवान के सामने सर जुकाया सर आपने उनके पहरों के पास रखा और उसी समय मूर्ती से कोई माला या फूल गिर करके आपके उपर आ जाए तो मैं 101% की गारंटी से कहता हूँ आप जिस मनो कामना से उस मंदिर में गए होंगे वो मनो कामना आपकी ततकाल पूर्ण होने वाली विश्वास नहो तो राम चेरित मानस खोल लीजिए जब पारवती जी के मंदिर में जा करके माता सीता पूजा करती हैं और कहती हैं कि हे मा यह जो सावला सलोना लड़का है यही मेरा पती हो जाए भगवान राम को देख करके और ऐसा कह करके जब अपना माता पारवती के सामने सीता जी गिराती है पार्वती के गले से एक माला तूटकर सीता के गले में जाकर पड़ जाती है तो कहने का मतलब ततकाल कारे सिध्धी आप कहीं बैठे हुए हैं, किसी चित्र पर फूल चढ़े हुए हैं और आप कोई बात कर रहे हैं, उसी समय एक फूल चित्र से गिर जाए नीचे तो आप समझेगा काम आपका हो गया जियोंतिस के ओल ग्रह नच्छत्र कुंडली को देखकर नहीं बताया जाता है जियोंतिस सगुन सास्त्र को भी देखकर बताया जाता है जैसे अगर कोई आप से आया पूचने के लिए कि मुझे संतान कब होगा और उसी समय कोई आपके पास आकर के माला फूल रख दे तो आप कह दीजे कि सिग्र संतान प्राप्ति होगा कोई फल रख दे ले आकर के बिना बुलाए कोई आये पूचे कि मेरी साधी कब होगी और उसी समय कोई कुवारा लड़का आकर के उस कमरे में प्रवेस कर जाए जहां जोत्सी बैठा हुआ है तो चतुर जोत्सी को चाहिए कि ततकाल विवाह की भुश्यवानी कर दें कि विवाह ततकाल होगा इसी तरह से सगुन और अपसकुन भी देख करके जियोटिस का विश्टेशन करना चाहिए सिर्फ ग्रहों को देख करके ही विश्टेशन नहीं करना चाहिए जै माविन दिवास ने पांड़ी इससे जोड़ा एक एहम सवाल मेरे जहन में आ रहा है आपने जिसे फूल चढ़ाने की बाद कही लेकिन जब पूजा समाप्त हो जाती है या अगले दिन जो पूजा समंगरी चढ़ाई जाती है या जो फूल अर्पित किये जाते हैं उनका क्या किया जाए जाए सारे पुस्प को उतार करके एक जगा रख लिया जाए और घर में जहां भी आप रहते हो वहां एक बड़ा सा गमला बना दिया जाए गमले में थोड़ी सी बालू रख दी जाए और बालू वाले गमले में आप फूल को डालते जाए जाए ठीक है वो गमले में सब मतलब की जो है मर्ज होता जाएगा और चार महीन एच्छ महीने का जब गमला हो जाए तो उसको उठा करके आप किसी खेट में जाल दीजिए अगर खेट नहीं है आपके बास तो आप किसी जल में परवाहच कर दीजिए उससे प्रदूसर भी नहीं होगा और आपका फूल भी सही जग किस्टे मालुगा